हाँ, पूछिए।
श्रीमान प्रधानाध्यापक, प्रधानमंत्री जी से हाथ जोड़ के निवेदन करती हूँ। मेरा नाम स्नेहलता पारिक है। मैं सबसे पहले आपको पूरे सीकर वासियों की तरफ से, सीकर जिला की तरफ से देश को चार साल आगे ले जाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, गरीब जनता में सरकार के प्रति बहुत विश्वास पैदा है कि हमारी सरकार हमारे लिए बहुत कार्य कर रही है। इसमें मैं जनता की एक कार्यकर्ता होने के नाते अंत्योदय मंत्र के बारे में आपसे जानना चाहती हूँ कि इसको लोगों में कैसे फैलाया जाए। ये मेरा आपसे क्वेश्चन है।
आपने गरीबों के लिए सवाल पूछा, मुझे बहुत अच्छा लगा। हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने हमें जो अंत्योदय का मार्ग दिखाया है उसी के आधार पर चल रहे हैं और समाज के आखिरी छोर पर जो बैठा व्यक्ति है उसकी, उसका कल्याण कैसे हो। अंत्योदय वो Guiding Principle है, वो आधार है जिस पर सरकार काम कर रही है। एक विचार प्रक्रिया है जो हमारा भाजपा कार्यकर्ताओं की रगों में है। चाहे गरीब हो, शोषित हो, वंचित हो, पीड़ित हो, आदिवासी हो या फिर हमारी माताएँ बहनें हो, हमारा लक्ष्य तब तक काम करते रहना है जब तक कि अंतिम व्यक्ति तक उसका लाभ न पहुँच पाए। गरीबों को सशक्त, आत्मनिर्भर बनाने एवं उनके दीर्घकालिक और प्रगतिशील विकास के लिए हमें कुछ सिद्धांतों पर काम कर रहे हैं। सबके लिए स्वास्थ्य। आज गरीब से गरीब व्यक्ति के लिए भी बेहतर से बेहतर इलाज करा पाना, कराना संभव हो गया है। आयुष्मान भारत के माध्यम से हमने मेडिकल बिल के भुगतान की सम-, समस्या से गरीबों को मुक्ति दिला दी है। इस योजना के तहत 10 करोड़ गरीब परिवारों को सालाना 5 लाख रुपए तक का हेल्थ इंश्योरेंस दिया जा रहा है। इसके अलावा दवाइयाँ सस्ती की हैं, ऑपरेशंस को सस्ता किया है। दूसरी बात, सबके लिए घर। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत गरीबों के लिए घर बनाने का काम काफी तेजी से चल रहा है। लगभग 1 करोड़ 25 लाख घर तैयार करके उसकी चाबी दे दी जा चुकी है। जरा उन परिवारों की प्रसन्नता की कल्पना कीजिए। देखिए, आपके हाथ भी ताली बजाने के लिए मजबूर हो गए।
आप उन परिवारों की कल्पना कीजिए जिन्हें इस दिवाली खुद के अपने घर में मनाने का सौभाग्य मिला है। तीसरी बात, सबके लिए बैंक अकाउंट। जनधन योजना ने तो कई बाधाओं को दूर किया है। इसने इस धारणा को भी खत्म कर दिया है कि बैंक की सिस्टम गरीबों के लिए नहीं है। आज गरीब का हक का पैसा डीबीटी के माध्यम से गरीब के बैंक अकाउंट में सीधा जा रहा है। इतना ही नहीं, गरीबों को लोन लेना है तो वो सिर्फ साहूकारों के पास ही जा सकते हैं। ये धारणा भी जनधन ने खत्म कर दी है। आज गरीब न सिर्फ बिना एक रुपये लिए और बिना एक रुपया दिए अपना अकाउंट खुलवा सकता है, बल्कि मुद्रा योजना या स्टार्टअप india के तहत लोन भी ले सकता है। छोटे उद्यमियों के लिए तो आज बैंक रेड कारपेट बिछा रहा है। हमने एक और काम किया है, सबके लिए सुरक्षा बीमा। हमने करीब 14 करोड़ लोगों को सुरक्षा बीमा का कवर प्रदान किया है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत दुर्घटनावश मृत्यु होने या पूरी असमर्थता का शिकार होने की स्थिति में परिवार वालों को 2 लाख रुपए की राशि प्रदान करने की व्यवस्था है। इसके अलावा लगभग साढ़े पांच करोड़ लोगों को जीवन ज्योति बीमा योजना का लाभ दिया है। योजनाओं का लाभ हर एक के पास। आज डिजिटल india कार्यक्रम यह सुनिश्चित कर रहा है कि सरकार जो कुछ भी कर रही है, लाभार्थियों तक उसकी पहुंच कम से कम समय में बस एक बटन क्लिक पर हो जाए। आज एक गरीब व्यक्ति के हाथ में एक मोबाइल उसके लिए सशक्तिकरण का एक साधन बन गया है। ग्राम पंचायतों में हमारे कॉमन सर्विस सेंटर्स की संख्या में जो 2014 में तिरासी हजार थी, आज बढ़कर लगभग 3 लाख हो चुकी है। 2014 में high speed optical fibre network द्वारा जो गांव कमर पंचायतों की संख्या सिर्फ 60 से भी कम थी, उन-, 59 थी, वहीं आज ये संख्या 1 लाख से अधिक हो चुकी है। जिस पैमाने पर विकास हो रहा है वह अभूतपूर्व है। हमारा फोकस समाज के सबसे आखिरी छोर तक विकास को ले जाना का रहा है और इसलिए वह व्यक्ति जो अब तक खुद को पूरी तरह से बेसहारा और सिस्टम से अलग महसूस कर रहा था, आज स्वयं को इतना सशक्त महसूस कर रहा है कि ना सिर्फ अपने बल्कि राष्ट्र के भाग्य को भी गढ़ रहा है।